जब हम लोग फील्ड की बात करते हैं तो कौन सा ऐसा फील्ड है जिसमें सबसे ज़्यादा सैलरी, पेड सैलरी जॉब मिल रही है, इस पूरे video में इसके बारे में बात करेंगे। एक ऐसा फील्ड है और एक ऐसा करियर ऑप्शन जिसको करने के बाद ना इस रिसेशन के टाइम में, अभी करंट टाइम में मार्केट में रिसेशन चल रहा है, लेकिन मैं बता दूं एक ऐसा फील्ड जिसमें आप रिसेशन से भी उभर सकते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा रिसेशन आ गया, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई, तभी जाकर के इस फील्ड में आपको जॉब लेने में दिक्कत होगी। और वो फील्ड में कोई भी आ सकता है, आप टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो, ग्रेजुएट हो, टेक्निकल हो, नॉन टेक्निकल हो, कोई भी स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग लोग हो, वो सारे लोग इस फील्ड में आ सकते हैं। और वो फील्ड कोई और नहीं, वो फील्ड इंजीनियरिंग की फील्ड नहीं है, वो फील्ड है digital marketing की। Digital marketing एक ऐसा फील्ड है ना, इसमें स्मार्ट वर्क का गेम है। स्मार्ट वर्क जितना आप करोगे उतना ज़्यादा इसमें इनकम करोगे और इसमें सोर्स ऑफ इनकम मल्टीपल है। देखो, अगर आप एज ए डिजिटल मार्केटर हो तो करंट टाइम में हर एक कंपनी को डिजिटल मार्केटर चाहिए। बिना डिजिटल मार्केटर के, बिना पेड कैंपेन के कोई भी कंपनी आगे नहीं जा सकती। देखो, हर कंपनी का एंड गोल क्या होता है? सेल्स होता है। और सेल्स अगर आपको आती है कि Digital marketing के थ्रू लीड जनरेशन कैसे करें, Digital marketing के थ्रू सेल्स कैसे करें, तो ऑब्वियसली इस फील्ड में आपके लिए लाख रुपया महीना, दो लाख रुपया महीना, तीन लाख रुपया महीना, आपकी एबिलिटी जितनी है उतना पैसा कमा सकते हो। छोटे-छोटे बच्चे स्टूडेंट कॉलेज से पढ़ रहे हैं, दो लाख, तीन लाख, चार लाख ऐसे महीने अर्न कर रहे हैं। हम मैं भी देख के बड़ा सरप्राइज हो गया कि मतलब छोटे-छोटे बच्चे जो अठारह साल, बीस साल, इक्कीस साल का बच्चे हैं, वो इतना पैसा इस फील्ड में अर्न कर रहे हैं। लेकिन हाँ, वो रिसर्च कर रहे हैं, उस पर वर्क कर रहे हैं, स्किल को पकड़ रहे हैं और उस स्किल को लेके आगे जा रहे हैं। जब तक आप स्किल पे काम नहीं करोगे ना, चीज़ें लाइफ में देखो स्किल ओरिएंटेड होनी चाहिए। अगर आपके अंदर स्किल ओरिएंटेड चीज़ें नहीं है तो शायद लाइफ में आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल पाएंगी, जो चीज़ आपको लाइफ में चाहिए वो चीज़ अचीव नहीं कर पाओगे। ये फील्ड क्यों अच्छा है? देखो, आज के ज़माने में सबके पास स्मार्टफोन है, सब लोग स्मार्टफोन पे लगे हुए हैं, हर बंदा यूट्यूब देख रहा है, हर बंदा शॉर्ट्स देख रहा है, हर बंदा इंस्टाग्राम पे है। तो देखो, अगर आपको इस फील्ड में करियर बनाना है तो Digital marketing का आप कहीं से भी कोर्स कर सकते हैं। बहुत सारे फ्री कंटेंट अवेलेबल हैं कि Digital marketing कैसे सीखें, Digital marketing के बेसिक क्या होते हैं। Digital marketing में एक सबसे अच्छी बात यह है ना कि अगर आपने सही से पकड़ बना ली Digital marketing में तो आप पैसे के लिए कभी परेशान नहीं रहोगे। आपके अंदर पैसे आते ही रहेंगे, अंदर के अंदर बाहर सब जगह से पैसे आएंगे। क्योंकि फिर आपके मन में वो आ जाएगा नहीं कि अगर मैं मार्केटर हूँ, अगर मेरे अंदर पोटेंशियल है तो ऑब्वियसली मैं कर सकता हूँ। और बहुत दूर तक अपने करियर को गाइज आप लेके जा सकते हैं। शॉर्ट टर्म नहीं होता, बहुत दूर तक आप अपने करियर को लेके जा सकते हैं। आपको मल्टीपल अपॉर्चुनिटी मिलेगी। लेकिन हाँ, ये करियर में आपको बारीकियां सीखनी पड़ेंगी। गूगल का एल्गोरिथम क्या है, अपडेट क्या हो रहे हैं, बीइंग के अपडेशन क्या है, सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या, सोशल मीडिया मार्केटिंग वर्क कैसे करता है, जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो कैसे वर्क करते हैं, उन प्लेटफॉर्म को ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं, क्लाइंट हैंडलिंग क्या होता है, अपवर्क पे कैसे करें, फ्रीलांसर पे बिडिंग कैसे करें, ये सारी चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। जब तक ये सारी चीज़ें आप नहीं जानोगे, जब तक इन सारी चीज़ों को लेकर के नहीं जाओगे, तो शायद चीज़ें आपके लिए मुश्किल होंगी, चीज़ें हैंडल करना आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम हो जाएंगी। तो देखो, बिडर वही होता है जो अच्छे से बिड करे, अच्छा सा प्रोजेक्ट लाए, और डिजिटल मार्केटर का काम होता है lead generation is the main portion. चाहे आप गूगल एडवर्ड के थ्रू करो, गूगल एड्स के थ्रू करो, फेसबुक मैनेजर के थ्रू करो, जिसके थ्रू भी करना हो। देखो, आपके अंदर अगर पोटेंशियल है तो इस फील्ड में किसी भी डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं है। मतलब बहुत सारे लोग, देखो हम लोग इंजीनियरिंग करके इस फील्ड में आए, लेकिन आपको जरूरी नहीं कि आप इंजीनियरिंग किए हो, आप technical, non technical, tenth, twelfth, graduation, कोई भी फील्ड से बिलोंग करते हो तो ऑब्वियसली ये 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 फील्ड ना आपका लाइफ बदल सकता है। लेकिन आपको सीखना पड़ेगा, एक्सप्लोर करना पड़ेगा अपने आप को। जब तक आप एक्सप्लोर नहीं करोगे तब तक इस फील्ड में अपॉर्चुनिटी की आ, कमियां ही रहेंगी, और एक्सप्लोर अच्छे से करोगे तो शायद आपका करियर बहुत दूर तक जाएगा। एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहूँगा, देखो अगर आप इस फील्ड में आना चाहते हो, एक्सप्लोर करना चाहते हो, अपने करियर को दूर तक लेके जाना चाहते हो, तो ऑब्वियसली आपको मेहनत करनी पड़ेगी और अच्छे डायरेक्शन में मेहनत करनी पड़ेगी। जब भी आप Digital marketing सीखो, लाइव प्रोजेक्ट पे वर्क करो। लाइव प्रोजेक्ट पे वर्क करोगे ना तो वहां से एक्सपीरियंस जनरेट होगा, चीजें आपको पता चलेंगी किस तरह से चीजें चल रही हैं, किस तरह से चीजें मैनिपुलेट हो रही हैं, किस तरह से चीजें आपके लिए हेल्पफुल है। ये सारी चीजें जानना आपको बहुत जरूरी है। जब तक ये सारी चीजें आप नहीं जानोगे आपका करियर आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो Digital marketing एक ऐसा फील्ड है कि रिसेशन के टाइम में भी हर कंपनी को digital marketer, social media manager, email marketer, बहुत सारी पोर्शंस होते हैं Digital marketing में, हर बंदे को ज़रूरत है। अगर आप Digital marketing में इंटरेस्टेड, अगर आप Digital marketing करना चाहते हो तो शायद आप करिए, आपका करियर बहुत दूर तक जाएगा। तो चाहे आप बीए किए हो, एमए किए हो, बीकॉम किए हो, बीएससी किए हो, कुछ भी आपने किया हुआ है, आप इस फील्ड में जाके करियर बना सकते हो। अगर आपको करियर इस फील्ड में बनाना, आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप लोग career Adda education dot com पे जाके 2000 की सर्विस सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में लेकर के आप लोग मेरे से कंसल्टिंग सर्विसेज ले सकते हैं कि करियर में क्या करें, क्या बेटर होगा, क्या अच्छा होगा, क्या सही होगा, सबका जवाब उसको मिलेगा। बस video में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.